हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Engineering Drawing को लेकर कि आपको Engineering Drawing की तैयारी कैसे करनी है, ठीक है, उसको लेकर हम डिस्कस करेंगे। तो जो स्टूडेंट इस चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर इनको ये जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक भी कर दे। और जो स्टूडेंट अभी तक टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं वो टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर ले, वहाँ पर भी आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलती रहती है। बाकी जो जिस पेपर को लेकर मैं डिस्कशन करूँगा ये भी आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, तो आप वहाँ से इसको देख सकते हैं, ठीक है। और जो स्टूडेंट POT की टेस्ट सीरीज लेना चाहता है वो ले सकता है, उस पर दस परसेंट ऑफ चल रहा है, वो ले सकता है। नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp No. दिया गया है, वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। देखिए, जो मैं ये आपको पेपर दिखा रहा हूँ Engineering Drawing का, जब मैंने cits की थी उस टाइम पर पेपर आया था, ठीक है, नवंबर दो हज़ार इक्कीस, आप देख सकते हैं, ठीक है। अगर आप ये एग्जाम देख रहे हो पेपर जो ये, ये किसके लिए है, इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक और इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक ट्रेड के लिए ये पेपर है, ठीक है। देखिए मैं आपको क्लियर कर दूं, दो पेपर होते हैं Engineering Drawing के। जो मैकेनिकल ट्रेड है जैसे फीटर होगी, वेल्डर, कारपेंटर, उन सब का पेपर एक आता है। जैसे electrician, electronics mechanic, instrument mechanic, इनका पेपर अलग आता है, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे इलेक्ट्रीशियन ट्रेड को लेकर। देखिए जो इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रोमैकेनिक जिनकी ट्रेड है तो उसमें सिंबल आते ही आते हैं, अभी तक जितने भी एग्जाम हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दस सिंबल दिए गए, दस में से कितने करने थे, पाँच करने थे, दस नंबर का ये पोर्शन है, ठीक है। इससे पहले आप जो पेपर देखोगे तो उसमें आपको देखने को मिलेगा दस करने के, दस भी बोला गया करने के लिए सिंबल, ठीक है, यहाँ पर पाँच बोला गया है, तो सिंबल आते ही आते हैं अभी तक जितने भी एग्जाम हुए हैं, ठीक है। अब दूसरे नंबर पर देखिए, यहाँ पर, यहाँ से आपको डाउट क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर लिखा है कंस्ट्रक्ट ए पैराबोला, ठीक है, यानी आपको पैराबोला बनाना है। ये कितने नंबर का है, दस नंबर का है। अब मैं दोस्तों आपको बता दूं, मैंने पैराबोला प्रैक्टिस नहीं किया था, इसलिए मेरा क्वेश्चन ये छूट गया था बिल्कुल, ठीक है। तो पैराबोला दिया गया बनाने के लिए, ठीक है। अब तीसरे नंबर पर देखिए, यहाँ पर सर्किट डायग्राम बनाने के लिए बोला है, दो सर्किट डायग्राम, ये दस नंबर में दिया गया है, ठीक है। जैसे आप नीचे आओगे, यहाँ पर चार नंबर पर आप देख सकते हो ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, ठीक है, ये बीस नंबर का है। ठीक है, ये कितने का है? ये बीस नंबर का है, आप देख सकते हो ये बीस नंबर का। देख सकते हो आप, ये डायग्राम है, इसका आप, आपको फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू बनाना है इसका। ठीक है, अब मैं बता दूं सभी ट्रेड के लिए इसमें कॉमन क्या है जो आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। देखिए जो दो नंबर पर आप देख रहे हो ये चीज़ें आपकी कोई भी ट्रेड है, ठीक है, जिसके पास Engineering Drawing है जिस, तो आपको ये देखने को मिल सकता है। ठीक है, और जो नीचे ये ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन दिया गया है, ये चीज़ें आपको भी देखने को मिल सकती है एग्जाम में। ठीक है, यहाँ पर पैराबोला की जगह इलिप्स भी आ सकता है, या स्पाइरल भी आ सकता है, हेलिक्स भी आ सकता है, या साइक्लोड भी आ सकता है। ठीक है, बाकी मैं एक बात कहना चाहूँगा यहाँ पर, अगर कोई student ellipse, parabola, hyperbola, spiral, helix, cycloid ये सब बनाना सीखना चाहता है, या ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन या आइसोमेट्रिक, तो PPT के माध्यम से सीख सकता है। ठीक है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वहाँ से जाकर PPT ले सकता है। ठीक है, एक बार आप वेबसाइट पे विजिट ज़रूर करना। ठीक है, तो ये तो बात हो गई इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के लिए, इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक और इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए। अब मैं बात करता हूँ फीटर ट्रेड के लिए, फीटर, वेल्डर, टर्नर। यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए नवंबर 2021 का ये पेपर है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रेड, ये ट्रेड। ठीक है, देखिए कारपेंटर है, फीटर, टर्नर, मशीनिस्ट, वेल्डर, सभी ट्रेड यहाँ पर है, मैकेनिकल से रिलेटेड जितनी भी ट्रेड है। ठीक है, तो यहाँ पर उनके लिए एग्जाम में उनको क्या देखने को मिलेगा, देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, ड्रा, यहाँ पर आप देखिए draw the neat free hand sketch, यानी आपको इनमें से कोई पांच स्केच बनाने हैं फ्री हैंड, पंद्रह नंबर का ये पोर्शन है। ठीक है, तो इनकी प्रैक्टिस करते रहिए। जैसे आप नीचे आओगे दो नंबर पर देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन। ठीक है, ये ये डायग्राम है और ये बीस नंबर का है, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो सभी स्टूडेंट को मैं एक बात कहना चाहूँगा, ठीक है, वे हर रोज़ एक ऑर्थोग्राफिक या एक आइसोमेट्रिक की प्रैक्टिस ज़रूर करें। ठीक है, अगर आप ये सोचते हो कि मैं सिंबल से सिर्फ पास हो जाऊंगा या फिर फ्री हैंड स्केच बना के पास हो जाऊंगा, मेरा मानना ये है आप ये गलती मत कीजिए। जब तक आप ये बनाना नहीं सीखोगे, जब तक आप इसको नहीं बनाओगे एग्जाम में, तब तक कुछ नहीं बोल सकते। ये बेहद ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है, और आप आसानी से यहाँ नंबर प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। बाकी एक यहाँ पर आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन भी आया था, ठीक है। तो कुछ आपको ऐसा एग्जाम देखने को मिलता है Engineering Drawing का, ठीक है। तो आप अपनी प्रैक्टिस अच्छे से करते रहिए Engineering Drawing. और मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, बहुत बच्चों की जो बहुत स्टूडेंट है जो थोड़ा इसको सोचता है कि हो जाएगा हो जाएगा, बहुत बच्चे इसमें पैक भी लगती है, उनकी सप्लीमेंट्री भी आती है। तो इसलिए अपना प्रैक्टिस करते रहिए, ढील मत छोड़िए, ठीक है। तो जो स्टूडेंट PPT लेना चाहता है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप विजिट करके देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में इतना ही, ठीक है। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो नीचे कमेंट ज़रूर करना। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। धन्यवाद।